नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि टीम इंडिया ने पहला TEST MATCH तो जीत लिया है। जी हाँ, इंडिया ने बांग्लादेश को धकेल दिया है एंड फर्स्ट टेस्ट जीतने के बाद इंडिया को खेलना है सेकंड, जो कि होगा कानपुर में। आपको बता दूं कि ये मैच जीतने की प्रोबेबिलिटी इंडिया की बहुत ज़्यादा है, क्योंकि वहाँ पे जो pitch है वो इंडिया के मुताबिक बनी है। वही जानते हैं कानपुर टेस्ट से जुड़ी कुछ बातें। तो सबसे पहले pitch की बात करते हैं। आपको बता दूँ कि ये pitch काली मिट्टी से बनी होगी, जिससे हमें ये पता चलता है कि बैट्समैन अच्छे खासे चल सकते हैं और ठीक ठाक रन भी बन सकते हैं। तो ये pitch फ्लैट होने वाली है, जिससे बैट्समैन को ही फ़ायदा होने वाला है। एंड जिन्हें नहीं पता है उन्हें बता दें कि जितनी ज़्यादा फ्लैट pitch होती है उतना ही ज़्यादा बैट्समैन को फ़ायदा होता है। एंड अगर बात की जाए बॉलर्स की, तो अब बॉल बाउंस नहीं होगी, एक नॉर्मल बॉल आएगी, मतलब बॉल बहुत ज़्यादा बाउंस नहीं होगी। पर जैसा कि हमने टेस्ट मैचेस में देखा है कि जैसे जैसे मैच आगे बढ़ता है वैसे विकेट स्लो हो जाती हैं, पर ये pitch काली मिट्टी की बनी होगी तो इससे दो तीन दिन तक तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर उसके बाद विकेट स्लो हो जाएंगे, जिससे Spinners को फ़ायदा होगा। Rohitsharma ने वानखेड़े में बहुत कप्तानी की है एंड वहाँ भी काली मिट्टी की pitch होती है, तो उन्हें ये चीज़ पता है कि pitch का प्रताप कैसा होगा, तो इसलिए वहाँ पर फास्ट बॉलर की बजाय Spinners पर ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा। तो ओवरऑल अगर ये देखा जाए तो तीन Spinners की एंट्री होगी तो एक प्लेयर की विदाई हो सकती है।